नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Dine with Anju में। आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ सूजी की खीर की रेसिपी शेयर करूंगी, जो बुजुर्गों के लिए या घर में कोई बीमार है या छोटे बच्चों के लिए बहुत ही फायदेमंद होती है और बनाने में बहुत आसान है। उसके लिए एक बर्तन में एक दो चम्मच पानी ले लिया है और उसके बाद दो कप दूध ले लिया है। इसको बॉईल होने देते हैं। इसको मैं शिफ्ट कर देती हूँ दूसरे बर्नर पर और इस पर कढ़ाई रखकर उसमें सूजी हमें भूननी है। वन फोर्थ कप सूजी लेकर इसको बस ऐसे ही ड्राई भूनना है। इसमें कोई घी तेल मैं कुछ ऐड नहीं कर रही हूँ। इसी तरह से भून लिया है। जब सूजी भुन गई है उसके बाद इसमें दूध हमने ऐड करना है। एक हाथ से हमें उसे मिक्स करते रहना है, दूसरे हाथ से दूध डालते रहना है ताकि लम्प्स ना पड़े। और ये देखिए, हम लगातार इसको हिलाते हुए पका रहे हैं ताकि दूध नीचे जले ना। वन फोर्थ टीस्पून इसमें इलायची का पाउडर डाल दिया है। इसको भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। अगर आपको इलायची का टेस्ट पसंद नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब अच्छी तरह से इसको पकाना है, पर लगातार हिलाते रहेंगे। सूजी बहुत जल्दी पककर तैयार हो जाती है। ये देखिए कितना गाढ़ा ये दूध हो गया है। और अगर आप इसकी कंसिस्टेंसी ज़्यादा पतली चाहते हैं, आपको लग रहा है कि गाढ़ा हो गया है, तो आप इसमें बॉईल करके दूध और भी ऐड कर सकते हैं। आपने देखा चीनी मैंने वन फोर्थ कप से भी कम रखी है। इतनी चीनी काफी होती है, बहुत ज्यादा मीठा ना हो जाए इसलिए। और अगर आप मीठा ज्यादा पसंद करते हैं तो आप इसमें टेस्ट करने के बाद मीठा थोड़ा और भी ऐड कर सकते हैं। और बस अब ये बिल्कुल तैयार है। बुजुर्गों के लिए या बच्चों को देना है, बीमार लोगों के लिए देना है तो इस तरह से ही सर्व करें इसे। ड्राई फ्रूट से गार्निश बिल्कुल ना करें। और अगर आप इंजॉय करना चाहते हैं तो इस तरह से ड्राई फ्रूट से गार्निश करें और दानेदार बनी हुई ये सूजी की खीर इंजॉय करें। ये देखिए कितनी अच्छी परफेक्ट एकदम बनी है। थिकनेस आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हैं। और आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं कि आपको मेरी वीडियोस कैसी लग रही है। अगर पसंद आई है वीडियो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.